मैं अपने पति से छुपकर फोन और लैपटॉप में गंदी फिल्में देखती थी। वो फिल्में देख देख कर मेरी हवस सातवें आसमान को छू जाती। मेरा दिल भी प्यार करने का करता था। दो मर्दों का पप्पू एक साथ लेने का ख्वाब मेरी चिड़िया को इस कदर गिला कर देता था कि उंगली दिए बिना रहा नहीं जाता था। उन दिनों मेरी उम्र मात्र तीस साल की थी और मेरा देवर पच्चीस साल का था। मैंने इंटरनेट पर पढ़ा था कि लड़के सोलह साल की उम्र से ही बेहद कामुक महसूस करते हैं। जवान और खूबसूरत लड़कियों को देखकर दिन में कई बार हस्तमैथुन करते हैं। ये जानकर मैं अपने देवर के बारे में गंदा सोचने लगी। मैंने सोचा कि अगर देवर जी मेरे जाल में फंस जाए तो दिन में कई बार ठुकाई का आनंद मिल जाएगा। उस दिन के बाद से मैं अपने देवर के सामने कामुक हरकतें करने लगी। कभी मैं उसके सामने अपनी साड़ी गिरा देती तो कभी छुपकर अपने संतरे दिखाते हुए घर में झाड़ू मारते। मेरा जवान देवर धीरे धीरे मेरी कामुकता के जाल में फंसने लगा। कुछ दिनों बाद वो मुझे हर वक्त अपनी प्यार भरी निगाहों और हंसी वाले निगाहों से देखने लगा। एक दिन वो टेबल पर खाना खा रहा था, तभी मैं वहां जाकर साफ करने का नाटक करने लगी। मैंने अपने संतरे थोड़ी ऊपर उठा लिया और बाहर की तरफ निकाल ली। उन्हें हिलाते हिलाते टेबल को कपड़े से खींचने लगी। मेरा देवर आंखें फाड़कर मुझे देखने लगा। मेरे दिल में जो था वो समझ गया था, क्योंकि टेबल तो बिल्कुल साफ था। फिर उसने अपना सीधा हाथ टेबल के नीचे किया और अपना पप्पू मेरे हिलते संतरे देखकर वो वहीं बैठा हस्तमैथुन करने लगा और मुझे पता लग गया। मैंने भी अचानक अपनी साड़ी गिरा दी। उसकी आंखों में आंखें डालकर फिर से टेबल को किसने लगे। वो दृश्य कितना कामुक था कि मेरे देवर से रहा नहीं गया। उसने मुझे टेबल के ऊपर से खींचा और मेरे संतरों में अपना मुंह घुसाकर उन्हें चूसने और उछलने लगा। मैंने उसको मुस्कुरा कर देखा तो उसके अंदर का डर निकल गया और मेरे सपनों को साथ और आक्रामक हो गया। उसके हाथों की आक्रामकता से मेरे लाल संतरे सख्त और चिड़िया गिरी होने लगी और मैंने उसको पीछे धकेल देते हुए कहा, देवर जी यह सही जगह और वक्त नहीं है। इसका देवर जी बोले, हाँ बात तो आप सही कह रही हो। मैं ने कहा, डरो नहीं, हमने जिंदगी भर साथ रहना है। इसी घर में हम एक अमीर और पैसे वाले घर आने से थे। मेरा पति किसी कंपनी में एक अच्छे पोस्ट पर था और ससुर की फैक्ट्री थी, इसलिए मेरे पास खुद की गाड़ी थी। मैंने कहा, आज रात आठ बजे बजे किसी सुनसान जगह मेरी गाड़ी में करेंगे। देवर ने ये सुना और खुशी खुशी अपने कमरे में चला गया। पर आप कहीं मत जाना। रात होते ही मैंने अपने देवर को फोन करके घर से थोड़ी दूर बुलाया। फिर हम दोनों गाड़ी में बैठे और किसी सुनसान जगह की तलाश करने लगे। मेरा घर की देवर मुझे गाड़ी भी नहीं चलाने दे रहा था। वो तभी मेरे संतरे छेड़ता तो कभी मेरी जांघों पर हाथ रखता। फिर कुछ देर बाद हमें सही जगह मिली जहां काला अंधेरा था। जैसे ही मैंने गाड़ी रोकी, मेरा हाउसिंग और जवान देवर मुझे चूसने लगा। मैंने भी उसका पूरा साथिया, पर मेरी दिलचस्पी उसे चूसने में नहीं सुसाने में थी। मैंने जल्दी से उसकी जीन्स खोली, उसका पप्पू पकड़ा और हिलाने लगी। देवर का जवान और सुंदर पप्पू देख मेरी अंदर मानो अंतर्वासना जागने लगी। मैंने सर झुका कर देवर के पप्पू का खूब मजा लिया और पप्पू भी चिड़िया को खूब चूसता रहा। बाद में जब हमारा दोनों का पूरा हो गया और हम घर आ गए। लगभग आज तक मैं और मेरा देवर दोनों हंसी खुशी साथ हैं और साथ में खाना खाते हैं, चाय पीते हैं, मौज मस्ती करते हैं। धन्यवाद।